Hey guys, good morning, welcome to PIHOO TV. Friends, आज हम आठ से नौ साल की बच्ची के पूरे suit ki cutting और stitching करेंगे। इसमें हम सलवार सूट बनाएंगे। इसकी काफ़ी डिमांड आ रही थी, इसलिए आज हमने ये वीडियो बनाया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके मेज़रमेंट्स इस प्रकार हैं। इसे बनाने के लिए हमने ढाई मीटर कॉटन का फैब्रिक लिया है। अब पूरे कपड़े की लंबाई में से हमने kurti के लिए कपड़ा कट करना है। तो यहाँ से हमने 30 इंच लंबा कपड़ा काट लेना है। 30 इंच लंबा इसलिए लिया है कपड़ा क्योंकि 27 इंच kurti की लंबाई तैयार रखेंगे हम, और 3 इंच उसके बाद हमने मार्जिन लिया है फोल्डिंग और silai के लिए। और जो kurti के लिए कपड़े की चौड़ाई लेंगे वो हमने 36 इंच चौड़ाई काट लेनी है। तो आपने पूरा जितना पना होगा कपड़े का उसमें से 36 इंच चौड़ा कपड़ा निकाल लेना है। तो ये देखिए मैंने ऑलरेडी कट कर रखा है। और ये जो इसकी साइड से बचा हुआ कपड़ा है इसका यूज़ हम बेल्ट बनाने में करेंगे। तो ये देखिए कपड़े की लंबाई हो गई 30 इंच और इसकी चौड़ाई 36 इंच हो गई। अब हमने इसको सेंटर से काटते हुए अलग कर लेना है क्योंकि हमने kurti के दो पैनल कट करने हैं। दोनों पैनल्स को एक दूसरे के ऊपर फोल्ड करते हुए रखेंगे, लंबाई की तरफ फोल्ड करना है। और ये ध्यान रहे कि दोनों की बंद साइड एक तरफ होनी चाहिए, अदरवाइज़ cutting गलत हो जाएगी। अब मार्किंग स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले बंद साइड से टेप रखते हुए सिक्स इंचज़ पे तीरे का मार्क कर रहे हैं क्योंकि हमने इसमें कॉलर नेक बनाना है। अगर आप नेक सिंपल बना रहे हो तो आपने साढ़े पाँच इंच पे तीरे का मार्क करना है। अब यहाँ ऊपर से टेप रखते हुए सिक्स इंचज़ पे आर्म होल लेंथ यानी मुड्ढे का मार्क करेंगे। वेस्ट लाइन यानी कमर का मार्क साढ़े नौ इंच पे करेंगे और हिप लाइन साढ़े पंद्रह इंच पे मार्क करेंगे। यहाँ सीधी सीधी लाइन ड्रॉ करते हुए एक बॉक्स ड्रॉ कर लेंगे। अब फिटिंग के मार्क्स करेंगे। चेस्ट का चौथा भाग निकालेंगे और जितना आंसर आएगा उसमें आधा इंच की लूजिंग ऐड करेंगे क्योंकि ये हमारा बॉडी मेज़रमेंट है। बॉडी मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग हम मार्क कर रहे हैं। तो ये हमने साढ़े सात इंच पे मार्क कर दिया। अब कमर का चौथा भाग निकालेंगे और उसमें आधा इंच की लूजिंग डालते हुए सात इंच पे मार्क करेंगे। इसी तरह से हिप्स का चौथा भाग निकालते हुए उसमें आधा इंच की लूजिंग ऐड करते हुए आठ इंच पे मार्क कर लेंगे। और फ्रेंड्स, आपको इस चीज़ का ध्यान रखना होगा, अगर आपका बेबी बहुत ज़्यादा वीक है या फिर बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है तो उसके अकॉर्डिंग आपको मेज़रमेंट में चेंजेस करने पड़ेंगे। तो ये हमने फिटिंग के मार्क्स को ज्वाइन कर दिया। यहाँ कॉर्नर से पौना एक इंच पे आर्म होल कर्व ड्रॉ करेंगे।
नेक की विड्थ यानी चौड़ाई का मार्क ढाई इंच पे करेंगे। फ्रंट नेक की डीपनेस तीन इंच पे मार्क करेंगे और बैक नेक का मार्क हम पौना एक इंच पे करेंगे क्योंकि हमने इसमें कॉलर नेक बनाना है। अब इन निशानों पे ऐसे बॉक्स ड्रॉ करते हुए नेक की शेप दे देंगे। तो ये हमारी फ्रंट नेक की शेप हो गई और ये बैक नेक की शेप हो गई। अगर आप इसमें नॉर्मल गला बना रहे हो तो आपने फ्रंट नेक की डीपनेस पाँच इंच पे मार्क कर लेनी है और बैक नेक की डीपनेस का मार्क आप ढाई या तीन इंच पे कर सकते हो। अब यहाँ से हमने शोल्डर डाउन करना है आधा इंच और शोल्डर स्लोप ड्रॉ कर लेनी है। और जैसे हमने यहाँ चेस्ट और हिप से एक एक इंच का मार्जिन छोड़ा है, वैसे ही कमर से भी एक इंच का मार्जिन छोड़ते हुए ये हमने cutting के लिए लाइन ड्रॉ कर ली। अब cutting करेंगे और cutting करते वक्त इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो हमने बैक नेक ड्रॉ किया हुआ है उस पर cutting करनी है, क्योंकि हमारे दोनों पैनल्स इकट्ठे पड़े हुए हैं। अगर आप फ्रंट नेक की मार्किंग पे cutting कर दोगे तो आपकी cutting गलत हो जाएगी। बैक पैनल को इसमें से हटाते हुए फ्रंट नेक की भी cutting कर लेंगे। और हमने इसमें फ्रंट आर्म होल की छटाई करनी है, तो जितना ये आर्म होल लेंथ है इसके मिड में एक मार्क कर लेना है और यहाँ से हमने लगभग आधा इंच अंदर की तरफ रखते हुए cutting कर देनी है। और लास्ट में हमने इसमें प्लैकेट के लिए कट देना है, तो हमने साढ़े पाँच इंच पे मार्क करते हुए बिल्कुल सीधा सीधा यहाँ पे कट दे देना है। तो ये हमारे दोनों पैनल कट चुके हैं। अब इन्हें हटा देंगे और सलवार की cutting करेंगे। अब हमने इसमें जो कलियां और सेंट्रल पैनल यानी पोंचे जो होते हैं उनकी लंबाई कितनी कट करनी है उसके लिए हमने पहले देखना है। जैसे मुझे चार इंच की इसमें बेल्ट तैयार रखनी है और पूरी जो हमारी सलवार है उसकी लंबाई तीस इंच है, तो हमने पूरी लंबाई से जितनी बेल्ट तैयार रखनी है उसको माइनस कर देना है। तो तीस से चार गए, रह गया छब्बीस। तो छब्बीस इंच की हमने कलियां और पोंचे की लंबाई तैयार रखनी है। तो उसके बाद हमें इसमें एक इंच का चाहिए मार्जिन, तो हमने सत्ताईस इंच लंबे कलियां और पोंचे कट करने हैं। I hope आप समझ गए होंगे। ये आगे बचा हुआ कपड़ा हमने ले लिया है, इसमें से हमने पोंचे यानी सेंट्रल पैनल कट करने हैं। ये कपड़ा हमारे पास सिंगल है और किनारे वाली साइड मेरी तरफ है। इसमें से हमने दस इंच चौड़ा कपड़ा निकालना है क्योंकि हमारे पोंचे की चौड़ाई दस इंच तैयार है। अब हमने इसमें से इस तरह से पहले एक पोंचे की लंबाई का मार्क करना है और फिर दूसरे की। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। अब हमने यहाँ पे सत्ताईस इंच पे एक मार्क करना है जितना कि हमारे पोंचे की हमने cutting करनी है लंबाई की, और दस इंच इसकी चौड़ाई लेनी है।
तो ऐसे हमने 10 इंच चौड़ाई पे मार्क कर लेना है, क्योंकि दो पोंचे निकालने हैं हमने, दो पोंचे के लिए कपड़ा निकालना है। तो अब हमने ये जो पहले का पोंचे की लंबाई का मार्क है, यहाँ से टेप रखते हुए 27 इंच पे एक और मार्क कर लेना है। तो ये इस तरह से हमारे दो पोंचे का कपड़ा हो गया। अब जैसे जैसे हमने मार्किंग की है, इसी मार्किंग पे cutting कर लेंगे। तो आपको अभी अच्छे से क्लियर हो जाएगा जब मैं आपको पूरी cutting करते हुए दिखाऊंगी। तो ये जो हमने 10 इंच पे मार्किंग की है, इसी पे मैं कट कर रही हूँ। और ये दूसरे पोंचे की लंबाई तक का जो मार्क है, यहाँ तक मैंने इसको काट लिया। ये हमारे दोनों पोंचों के लिए कपड़ा हो गया है। अब ये जो निशान लगाया हुआ है, यहाँ से इसको पकड़ते हुए डबल कर लेना है और यहाँ से काट लेना है। तो ये हमारे दोनों पोंचे यानी सेंट्रल पैनल कट चुके हैं। अब ये जो कपड़ा रह गया है, इस कपड़े को हमने चौड़ाई की तरफ ऐसे फोल्ड कर लेना है। जितना कपड़ा होगा पूरा हमने इस तरह से फोल्ड करते हुए रख लेना है। इसमें से चारों कलियां कट करेंगे हम। तो कली की लंबाई का मार्क करेंगे 27 इंच पे और यहाँ नीचे से कली की चौड़ाई दो इंच पे मार्क करेंगे, जैसे कि नॉर्मली हम मार्क करते ही हैं। इसके ऑपोजिट हमने यहाँ पे क्रॉच लेंथ का मार्क करना है, यानी आसन का मार्क। तो हम आठ इंच पे मार्क करेंगे। आठ इंच पे आसन मार्क किया है तो ये सिलने के बाद सात इंच रह जाएगा। तो सात इंच का हमारा यहाँ से आसन होगा और चार इंच की बेल्ट हो जाएगी तैयार। तो टोटल आसन हमारा ग्यारह इंच हो जाएगा। और अब इन दोनों निशानों को ऐसे मिला देना है। इस मार्किंग पे cutting कर लेंगे। यहाँ से ये कपड़ा जुड़ा हुआ है, इसको भी काटते हुए अलग कर देंगे। तो ये हमारी दो कलियां कट चुकी हैं क्योंकि हमारा कपड़ा डबल है। अब इसको हमने घुमाते हुए रखना है इस तरह से, बिल्कुल अच्छे से सेट कर लेना है, बिल्कुल कपड़ा बराबर करते हुए रखना है। अब ये ऊपर वाली कली हमारी यहाँ तक है, तो मैंने इस तरह से हल्का हल्का मार्क कर दिया। जैसे जैसे इस कली की शेप है उसी तरह से हमने नीचे वाले कपड़े को भी कट कर देना है। अब ये साइड कपड़े की जुड़ी हुई है, इसको काटते हुए अलग करने की ज़रूरत नहीं है। हम यहाँ पे आधा इंच के दबाव पे सिलाई लगा देंगे, आसन वाली सिलाई। तो ये चारों कलियाँ भी कट गई हैं। अब बाजू की cutting के लिए कपड़ा लिया है, ये डबल है और इसकी डबल में चौड़ाई 16 इंच है, यानी सिंगल में 32 इंच हो जाएगी। अब इसको एक बार फिर से फोल्ड करेंगे और ये जो जुड़ी हुई साइड है इसको काट लेंगे। अब ये हमारे पास चार लेयर्स हो गई हैं कपड़े की और इस कपड़े की लंबाई मैंने चौदह इंच ली है। अब मार्किंग करेंगे, यहाँ आर्म पिट से दो इंच पे मार्क करेंगे।
आर्म होल लेंथ चेस्ट का फिफ्थ पार्ट लगाएंगे और आर्म होल की शेप ड्रॉ कर देंगे।
अब बाजू की मोहरी आठ इंच है तो आठ का आधा यानी चार इंच पे मार्क करेंगे और एक से डेढ़ इंच आगे मार्जिन रखेंगे कटिंग के लिए। तो ये मार्किंग कटिंग की हो गई। अब इस पे हमने कट कर लेना है। अब इसके आगे हमने यहाँ पे फ्रिल अटैच करनी है। इस तरह की बाजू बनाएंगे। फ्रेंड्स, इसी kurti को देख के हमारे व्यूअर्स ने डिमांड की थी इस kurti की cutting और stitching की। इस kurti के साथ मैंने शरारा बनाया हुआ है, तो शरारा की अगर आप वीडियो देखना चाहते हो तो ऊपर ये आई बटन आ रहा है, इस पर क्लिक करते हुए आप देख सकते हो। इसमें फ्रिल हमने तीन इंच लंबी तैयार रखनी है, तो ये चार इंच लंबाई का कपड़ा लिया है क्योंकि सिलने के बाद ये तीन इंच रह जाएगा। और चौड़ाई की तरफ हमने सत्रह इंच लिया है। इसमें इस तरह से हमने चुन्नटें डालते हुए इसमें अटैच करना है फ्रिल को। तो ये बाजू भी हमारी कंप्लीट हो गई। अब ये जो स्टार्टिंग में कपड़ा बचा था जिसमें आपको मैंने बताया था कि हम इसमें से बेल्ट कट करेंगे, तो इसमें हमारी बेल्ट की चौड़ाई में थोड़ा सा ज्वाइंट लगेगा, तो ये मैंने ज्वाइंट कट कर लिया है। तो बेल्ट के लिए टोटल चौड़ाई मैंने अठारह इंच ली है और लंबाई में छः इंच ली है क्योंकि ये सिलने के बाद हमारी चार इंच तैयार रह जाएगी। इसी के साथ cutting कंप्लीट होती है। तो चलिए अब stitching कर लेते हैं। Kurti से stitching स्टार्ट करेंगे। ये फ्रंट पैनल लिया है और जहां ये प्लैकेट वाला कट ख़त्म हो रहा है यहाँ पे हमने एक हल्का सा सीधा सीधा कट लगाना है इस तरह से। अब इसमें हमने प्लैकेट रेडी करना है, तो उसके लिए दो सीधी पट्टियाँ ली हैं, दोनों की चौड़ाई सेम ली है ढाई इंच। एक की लंबाई हमने साढ़े पाँच इंच ली है जितना कि ये कट दिया था, और दूसरे की लंबाई हमने कट से डेढ़ या दो इंच एक्स्ट्रा ले लेनी है, तो ये मैंने साढ़े सात इंच ली है। पहले ये छोटे वाली स्ट्रिप लेंगे और इसे kurti की उल्टी साइड से रखते हुए हमने स्टिच करना है। Kurti और स्ट्रिप की उल्टी साइड ऊपर की तरफ है, यहाँ पे रखते हुए हमने पाव इंच यानी क्वार्टर इंच के दबाव पे सिलाई लगानी है और सिलाई लगाते हुए यहाँ से बाहर की तरफ निकाल देनी है जहाँ पे ये कट है। अब इसे ऐसे करते हुए अच्छे से नाखून से दबा लेना है और kurti की सीधी साइड में पलटते हुए यहाँ से क्वार्टर इंच यानी पाव इंच फोल्ड करते हुए ये जो सिलाई लगाई है इस तक लाते हुए इस पे सिलाई लगा देंगे।
अब फिर से kurti की उल्टी साइड ऊपर की तरफ करते हुए रखनी है और इस दूसरी साइड में लंबे वाली स्ट्रिप को अटैच करेंगे। तो ये kurti और स्ट्रिप दोनों की उल्टी साइड ऊपर की तरफ करते हुए रखी है। स्ट्रिप को यहाँ गले से थोड़ा सा ऊपर की तरफ बढ़ाते हुए रखना है, यानी बाहर की तरफ निकालते हुए। फिर क्वार्टर इंच के दबाव पे सिलाई लगानी है। यहाँ से अच्छे से नाखून से दबाते हुए स्ट्रिप को सीधी साइड में कर लेंगे और kurti की सीधी साइड ऊपर की तरफ करते हुए इसके इस किनारे को पाव इंच फोल्ड करते हुए पहले की तरह सेम यहाँ इस सिलाई तक लाते हुए सिलाई लगाएंगे। इस सिलाई को हमने kurti में जो कट दिया था इस कट से क्वार्टर इंच ऊपर ही रोक देना है। तो यहाँ पे मैंने एक मार्क कर दिया। इस मार्क पे लाते हुए सिलाई को रोकते हुए हमने kurti को ऐसे घुमाना है और प्लैकेट को एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करते हुए पिन की हेल्प से मैं सिक्योर कर रही हूँ। अब यहाँ पे सीधा स्टिच लगा देना है और नीचे से आप चाहो तो इसको सीधा फोल्ड कर सकते हो, लेकिन मैं इसको ट्रायंगल शेप देते हुए इसके किनारे पे सिलाई लगा लूँगी। फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने प्लैकेट पे दो वीडियोस अपलोड किए हुए हैं, उनमें मैंने पूरा डिटेल में बताया हुआ है प्लैकेट अटैच करना और कैसे पूरा उसका फुल ट्यूटोरियल है। अगर आप देखने में इंटरेस्टेड हो तो ऊपर ये आई बटन आ रहा है, इस पर क्लिक करते हुए आप देख सकते हो। प्लैकेट बन के रेडी हो चुका है। अब यहाँ से हमने जैसे जैसे गले की शेप है वैसे स्ट्रिप की भी कटिंग कर लेनी है। अब kurti का बैक पैनल इसके साथ अटैच करेंगे तो दोनों की सीधी से सीधी साइड मिलाते हुए रखनी है और इनके तीरे स्टिच कर लेने हैं। इसमें हमने कॉलर लगाना है तो इसके गले का राउंड मेज़र कर लेंगे। तो ये हमारे पास 15 इंचेस आ रहा है।
कॉलर कट करने के लिए 14 इंचेस लंबा और 4 इंच चौड़ा बुकरम या फिर पेस्टिंग पेपर का पीस लेंगे। अब हमने kurti को ऐसे पकड़ना है और यहाँ मैं सेंटर पे इसके कट दे रही हूँ। तो हमने इसको ऐसे पकड़ते हुए यहाँ बुकरम पे ऐसे रखना है। Kurti की बंद साइड और बुकरम की बंद साइड दोनों एक तरफ करते हुए रखना है और ये जो जॉइंट है तीरे का, यहाँ पे एक निशान लगा देंगे। अब ये कटिंग जो हमारी नेक कटिंग करते वक्त निकली थी, इस कटिंग को हमने ऐसे रखना है और सेम शेप ड्रॉ कर लेनी है। फ्रेंड्स, ये कॉलर कट करने का बिल्कुल परफेक्ट तरीका है, तो इससे कॉलर की शेप भी बहुत अच्छी आती है। अब हमने इस पे पौना एक इंच के गैप पे ऐसे मार्क कर लेना है, क्योंकि हमने पौना एक इंच चौड़ा कॉलर बनाना है।
और टेप रखते हुए यहाँ से हम इसको मेज़र कर लेंगे। जहाँ हमारा 15 इंच आ रहा है वहाँ पे हमने एक निशान लगा देना है। 15 का आधा हो गया साढ़े सात, तो मैंने साढ़े सात इंच पे ये मार्क कर दिया और यहाँ पे हल्की सी शेप दे दी कॉलर की। अब हमने इस पे कटिंग कर लेनी है। तो ये हमारा कॉलर कट गया है। kurti से मैचिंग कपड़े की उल्टी साइड पे इसे रखते हुए हमने पेस्ट कर लेना है। अगर आपकी पेस्टिंग वाली बुकरम नहीं है तो आप कच्ची सिलाई लगा लीजिए। आधा इंच कपड़ा छोड़ते हुए बाकी कपड़े की ट्रिमिंग कर देनी है और इस कपड़े को फोल्ड करते हुए कच्ची सिलाई लगा देनी है। एक और स्ट्रिप लेंगे kurti से मैचिंग, इसकी सीधी साइड पे इसे ऐसे रखना है और यहाँ से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे और यहाँ पे ख़त्म करेंगे। बुकरम का जस्ट हल्का सा किनारा दबाते हुए सिलाई लगाएंगे, ज़्यादा दबाव नहीं देना है। यहाँ क्वार्टर इंच कपड़ा छोड़ते हुए बाकी कपड़े की ट्रिमिंग कर देंगे और पूरे कॉलर में छोटे-छोटे नॉचेस दे देंगे सिलाई से दूर रखते हुए। इस साइड में भी हमने पाव इंच से थोड़ा सा ज़्यादा और आधा इंच से थोड़ा सा कम कपड़ा छोड़ना है, जितना कि हमने कॉलर लगाते वक्त सिलाई में देना है उतना। अब इसे पलटते हुए सीधा कर लेंगे और पलटने के बाद इस पे आयन यानी प्रेस कर लेंगे। तो ये हमने इसको प्रेस कर लिया है। अब इसे ऐसे फोल्ड करते हुए इसके सेंटर पे एक निशान लगा लेंगे ताकि हमें kurti में अटैच करने में आसानी रहे।
कॉलर kurti की हम उल्टी साइड से रखते हुए अटैच करेंगे। तो kurti के गले के सेंटर पे जो कट दिया इसको और कॉलर के सेंटर को मिलाते हुए यहाँ पे एक छोटा सा स्टिच लगा देना है। अगर आप सेंटर से गले को पहले, अ, कॉलर को फिक्स कर लेते हो और उसके बाद इसको सिलना स्टार्ट करते हो आगे की तरफ से, तो ऐसे कभी भी कॉलर में झोल नहीं आता। अगर कोई थोड़ा बहुत वल वल आए तो वो पीछे की साइड में चला जाता है। अब प्लैकेट को बराबर करते हुए ऐसे मार्क कर लेंगे। इससे हमें पता रहता है कि हमने कॉलर को कहाँ से लगाना स्टार्ट करना है। अगर आप ये मार्किंग नहीं करोगे तो कई बार कॉलर ऊंचा नीचा हो जाता है। अब हमने इस निशान से कॉलर को रखते हुए कॉलर के एक एंड को पहले सिलेंगे गले के सेंटर तक, जहां हमने कॉलर को फिक्स कर रखा है, और फिर इसके बाद हमने कॉलर के दूसरे एंड से सिलाई स्टार्ट करनी है और उसको भी सेंटर तक सिल लेना है।
तो यहाँ सेंटर से सिलाई को निकाल लेंगे। अब इसी तरह से दूसरे एंड पे भी सिलाई लगा लेनी है। फ्रेंड्स, अगर आप कॉलर लगाना ब्रीफली सीखना चाहते हो तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हो। इससे रिलेटेड वीडियोस के लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रखे हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वहाँ से भी देख सकते हो, क्योंकि हर वीडियो में पॉसिबल नहीं होता एक्सप्लेन करते हुए बताना। तो ये हमने सेंटर तक इस सिलाई को कर लिया है। अब kurti की सीधी साइड ऊपर की तरफ करते हुए रखेंगे और कॉलर को ऐसे पलट लेना है। अब ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा इसको अंदर की तरफ करते हुए पूरे कॉलर के राउंड में हमने स्टिच लगाना है। तो ये स्टिच भी हम यहाँ सेंटर से स्टार्ट करेंगे ताकि कॉलर के जो एंड्स हैं उन पे फिनिशिंग रहे। और ऐसे ही इस सिलाई को पूरे कॉलर में हमने घुमा देना है। और यहाँ से भी सारा एक्स्ट्रा कपड़ा अंदर की तरफ करते हुए यहाँ पे भी सिलाई लगा देंगे। ये आप देख सकते हो कितनी फिनिशिंग से हमारा कॉलर रेडी हो चुका है। हमने इसमें यहाँ पे टिच बटन लगा देने हैं। अब इसमें हमने दोनों तरफ फिटिंग की सिलाई लगा देनी है। ऐसे ही दूसरी साइड की भी सिलाई लगा देंगे। अब ये बाजू ली है और इसमें हमने फ्रंट आर्म होल की छटाई अभी नहीं की है, तो यहाँ पे हमने लगभग आधा इंच अंदर की तरफ मार्क करते हुए इस पे कटिंग कर देनी है। और एक चीज़ का ध्यान रखना है कि दोनों बाजू की सीधी साइड अंदर की तरफ होनी चाहिए। अब फ्रिल वाला कपड़ा लिया है और इसकी उल्टी साइड ऊपर की तरफ है। इसके एक किनारे को क्वार्टर इंच फोल्ड करेंगे और एक बार फिर से क्वार्टर इंच फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगाएंगे, यानी टोटल हमने आधा इंच फोल्ड करना है। अब इसकी इस साइड में कच्ची सिलाई लगा लेंगे क्योंकि हमने इसमें चुनटें डालनी है। तो ये देखिए हमने काफ़ी मोटी चाल करते हुए कच्ची सिलाई लगाई है और इसमें चुनटें डल गई हैं। अब हमने इसको ऐसे रखते हुए बाजू की सीधी साइड पे रखते हुए यहाँ पे सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद हमने इस पे ओवरलॉक भी कर लिया है। अब हमने इसको ऐसे करते हुए यहाँ पे टॉप स्टिच देना है इस कपड़े को दबाते हुए। बाजू पे लगाने के लिए हमने हैंगिंग पॉम पॉम वाली लेस ली है। इसको हमने यहाँ किनारे पे रखते हुए स्टिच कर देना है।
अब इसमें फिटिंग की सिलाई लगाएंगे तो यहाँ से बाजू का राउंड चार इंच पे है, मार्क कर लेंगे और इसको आर्म होल वाले निशान से मिला लेना है। यहाँ से हमने जस्ट आधा इंच का दबाव देते हुए सिलाई लगानी है और यहाँ से बिल्कुल कॉर्नर नहीं बनाना है, हल्का सा राउंड शेप देते हुए सिलाई लगानी है। तो चलिए इस पे सिलाई लगा लेते हैं। अब इसे kurti में अटैच करना है तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि kurti की फ्रंट आर्म होल और बाजू की फ्रंट आर्म होल वाली जो साइड है दोनों एक तरफ होनी चाहिए। तो ये हमारा बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है जो हमने सिलाई लगाई है आर्म होल की। अब हमने बाजू को सीधा करते हुए kurti के नेक से अंदर डालना है। Kurti की फिटिंग की सिलाई और बाजू की सिलाई को मिलाते हुए रखना है और ये जो एक्स्ट्रा मार्जिन है इसको फोल्ड ज़रूर कर लेना है, अदरवाइज़ अंडर आर्म से kurti खिंचती रहती है। अब हमने पूरे राउंड में सिलाई लगा देनी है। ये दोनों बाजू हमने अटैच कर दिए हैं। अब हम इसका घेरा यानी दामन फोल्ड करेंगे और साइड्स को हमने यहाँ तक फोल्ड करना है और नीचे जितना मार्जिन रखा है उतना फोल्ड कर लेंगे। लेकिन मैं इसको नीचे से डेढ़ इंच तक फोल्ड कर रही हूँ क्योंकि मैं इसमें सिलाइयाँ लगाने वाली हूँ, लेकिन मैंने इसकी cutting तुरपाई के अकॉर्डिंग बताई है। तो हमने इसको ऐसे फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है। दोनों पैनल्स को पहले हमने नीचे से फोल्ड कर लेना है और इसके बाद इसके स्लिट्स यानी चाक फोल्ड कर लेने हैं। ऐसे ही हमने पूरी kurti में फोल्डिंग दे देनी है। अब हम इस पे यहाँ पे ये वाली लेस अटैच करेंगे। इसका एक एंड फोल्ड करते हुए यहाँ जहाँ पे ये फिटिंग की सिलाई ख़त्म हो रही है इससे लगभग पाव इंच यानी क्वार्टर इंच ऊपर की तरफ लेस रखते हुए स्टिच कर लेना है।
इसी के साथ ही kurti की स्टिचिंग कंप्लीट हो जाती है। यहाँ पे हम बाद में टिच बटन लगा लेंगे और वाइट कलर के ऊपर नॉर्मल बटन लगा देंगे। अब सलवार की स्टिचिंग करेंगे। पहले हमने बेल्ट में सारे जॉइंट्स लगा देने हैं। उसके बाद हमने ऐसे नेफा इसमें फोल्ड करना है। डेढ़ इंच तक हम कपड़ा इसमें फोल्ड कर लेंगे। और यहाँ से हमने इसको थोड़ा सा खुला छोड़ देना है क्योंकि इसमें इलास्टिक डालनी है। अब इसमें डालने के लिए मैंने 21 इंच लंबी इलास्टिक ली है। इसे सेफ्टी पिन की हेल्प से इसमें डाल लेंगे और इलास्टिक डालने के बाद हमने जो खुला स्पेस छोड़ा है उसको भी सिल लेना है। तो ये मैंने इसमें इलास्टिक डालते हुए कंप्लीट कर लिया है सारी स्टिचिंग। अब हमने इसके सेंटर पे यहाँ पे भी सिलाई लगा देनी है। जो मेरे रेगुलर व्यूअर्स हैं उनको पता है कि मैं किस तरह से इलास्टिक डालना बताती हूँ। अब हमने कलियों के पेयर्स लिए हैं, इनके हम आसन यानी क्रोच स्टिच कर लेंगे। कपड़े की सीधी साइड अंदर की तरफ है, यानी दोनों कलियों की उल्टी साइड बाहर की तरफ हमने रखते हुए फिर स्टिच करना है। अब इनमें से एक पेयर हटा देंगे कलियों का और इसे ऐसे खोलते हुए रखना है। ये इसकी सीधी साइड ऊपर की तरफ है। अब हमने ये दोनों पोंचे यानी सेंट्रल पैनल लिए हैं। अब इनकी सीधी से सीधी साइड मिलाते हुए इस तरह से दोनों पैनल्स को हमने एक एक करते हुए दोनों साइड में इसके अटैच करना है। तो ये दोनों पोंचे इस तरह से हमने सिल लिए हैं कली के दोनों साइड्स में। अब जो एक कली का पेयर रह गया है उसको हमने इसके साथ अटैच करना है। तो ये कपड़े की सीधी साइड है, इस पे हमने इस कली के पेयर को सीधी से सीधी साइड मिलाते हुए ऐसे रखना है और ये जो पोंचा है इसके साथ हमने इसको ऐसे रखते हुए स्टिच करना है। फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने सलवार की स्टिचिंग और कटिंग पे डिटेल्ड वीडियो बनाया हुआ है। अगर आपको नहीं आता है सिलना सलवार तो आप वहाँ से एक बार उस वीडियो को देख सकते हो। तो हमने ऐसे दोनों एंड्स कली के रखते हुए स्टिच करने हैं।
अब ये सिलने के बाद सलवार का लुक कुछ इस तरह से आ जाएगा। अब हमने इसमें बैक और फ्रंट की प्लेट्स इंसर्ट करनी है। ये कपड़े की सीधी साइड ऊपर की तरफ है और बैक साइड में हमने दो प्लेटें डालनी है और प्लेट्स की डायरेक्शन आसन वाली सिलाई की तरफ करनी है। इस तरह से एक हम एक साइड से प्लेट उठाएंगे और दूसरी इस सिलाई के दूसरी साइड से उठाएंगे। दो इंच के गैप पे हमने प्लेट उठानी है। ये बैक साइड की दो प्लेट्स हो गई। अब इसी तरह से फ्रंट साइड की प्लेटें भी डाल लेंगे। फ्रंट साइड की प्लेटें डालने से पहले हमने ये जो पोंचे अटैच किए हैं यानी सेंट्रल पैनल, इनके हमने सेंटर पे यहाँ पे कट दे देना है, क्योंकि यहाँ से हमने प्लेट ज़रूर उठानी होती है जो कि हमारी सलवार की क्रीज बनती है। इसी तरह से हमने इस पैनल पे भी कट दे देना है क्योंकि दो पैनल्स हैं सलवार में। ये सलवार की सीधी साइड ऊपर की तरफ है और क्रॉच लाइन से हमने दोनों साइड में दो दो इंच के गैप पे ऐसे मार्क कर लेना है ताकि हमारी प्लेटें इक्वल गैप पे आएँ। अब ये हमारी क्रॉच लाइन है, यहाँ पे मैंने मार्क कर रखा है। अब यहाँ से इन निशानों को हमने ऐसे उठाते जाना है इक्वल गैप पे और स्टिच लगाते जाना है और क्रॉच लाइन की तरफ दोनों साइड की प्लेटों की डायरेक्शन करनी है। ये हमारी क्रोच लाइन है। अब हमने ऐसे प्लेट उठानी है और इन पे कच्ची सिलाई लगानी है। मैं आपको एक साइड की प्लेटें डालते हुए दिखा रही हूँ। अब ये देखिए, ये जो कट हमने दिया है यहाँ से प्लेट ऐसे उठा लेनी है। ये एक साइड की प्लेट्स हमारी डल चुकी हैं। अब ऐसे ही इस तरफ की भी डाल लेंगे। अब इसमें हमने बेल्ट अटैच करनी है, तो ये बेल्ट मैंने ले ली है और इसके हमने सेंटर पे कट लगाना है। एक साइड का सेंटर हम ये सिलाई मानते हुए चलेंगे और दूसरी साइड पे हमने कट दे देना है। अब इस कट को हमने सलवार की बैक साइड में अटैच करना है। बेल्ट को उल्टाते हुए ऐसे डालेंगे और सलवार की बैक साइड और बेल्ट का कट मिलाते हुए पूरे में सिलाई लगा लेंगे। अब बेल्ट की फ्रंट साइड और सलवार की फ्रंट साइड, जो, जो सलवार का फ्रंट वाला क्रोच है, इन दोनों को मिलाते हुए फिर सिलाई लगानी है। ये दोनों मिलकर आने चाहिए। अब ये सलवार में बेल्ट हमारी लग चुकी है। अब इस कपड़े को इस तरफ करते हुए यहाँ पे हमने इसको दबाते हुए सिलाई लगानी है। पूरे राउंड में लगा लेंगे ये सिलाई भी।
अब यहाँ पे बुकरम अटैच करते हुए हम पोंचा रेडी कर लेंगे। इसमें मैं ढाई इंच चौड़ा पोंचा बना रही हूँ और पोंचे बनाने के बाद हमने यहाँ पे जितना रेडी पोंचा है यानी पाँच इंच पाँच इंच पे मार्क करते हुए पूरा यहाँ पे लेग वाला स्टिच लगा लेना है। और यहाँ से ये जो क्रोच वाली सिलाई है दोनों मिलकर आनी चाहिए। अब इसी तरह से इस सिलाई को लगाते हुए कंप्लीट कर लेंगे। और यहाँ से अनइवन फैब्रिक को भी ट्रिम कर देना है। तो इसी के साथ ही ये सलवार की स्टिचिंग भी कंप्लीट होती है। और kurti के गले पे भी हमने टीच बटन अटैच कर लिए हैं और बाहर भी वाइट कलर के बटन लगा दिए हैं। I hope friends आपको ये आज की वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको इससे थोड़ा सा भी कुछ सीखने को मिलता है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.